Hello and welcome to online school India for library science. एक बार फिर से आप सभी का online school India for library science में जोरदार स्वागत है दोस्तों। मैं आपका दोस्त सुमेर सिंह कछावा, bihar librarian भर्ती परीक्षा की तैयारी करने वाले तमाम विद्यार्थियों को मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं। जैसा कि आप सभी को पता है कि जल्द bihar librarian की वैकेंसी आने वाली है। अगर आपने अभी तक तैयारी करना शुरू नहीं किया है, मैं आपसे निवेदन कर रहा हूं कि आप अपनी तैयारी शुरू कर दीजिए दोस्तों, क्योंकि बहाली आने के बाद जो है आपको नहीं के बराबर समय दिया जाएगा तैयारी के लिए। तो आप अभी से अपनी तैयारी में लग जाएं और डेली पाँच छः घंटे पढ़कर अच्छे से नोट्स बनाइए, बार बार रिवीजन कीजिए और टेस्ट जरूर दीजिए दोस्तों। इस क्लास को शुरू करने से पहले मैं आप सभी को कहना चाहता हूं कि एक बार इस क्लास को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। आज हम Bihar librarian स्पेशल क्लास लेकर आए हैं। आज हम एक ऐसे टॉपिक के बारे में चर्चा करने वाले हैं और इस टॉपिक का नाम है दोस्तों INB। तो INB एक ऐसा टॉपिक है जिसकी फुल फॉर्म होती है इंडियन नेशनल बिब्लियोग्राफी, भारतीय राष्ट्रीय ग्रंथ सूची। जो ये टॉपिक है, सबसे पहले इस टॉपिक को हम बहुत ज़्यादा बेसिक से पढ़ेंगे, इसका एक एक कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे और लास्ट में हम इस टॉपिक से बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे ताकि आपको पता चले कि भाई इस टॉपिक से सवाल कैसे पूछे जाते हैं दोस्तों। आइए शुरुआत करते हैं दोस्तों। आज का जो टॉपिक है जिसका नाम है INB Indian national bibliography. सबसे पहले हम एक्सप्लेन करेंगे, उसके बाद लास्ट में एमसीक्यू सॉल्व करवाएंगे और इस टॉपिक में से एक सवाल 100% हर कंपटीशन एग्जाम के अंदर पूछा जाता है दोस्तों। Thank you very much for loving me and affection. आप सबका धन्यवाद कि आपने मुझे इतना प्रेम और स्नेह दिया था जो मेरे लिए कल्पना से परे है दोस्तों। Thank you very much, उसके लिए दिल से धन्यवाद आपका। सबसे पहले मैं आप सबसे कहना चाहता हूं कि जो विद्यार्थी अभी तक जिन्होंने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है, उनसे मैं कहना चाहता हूं कि आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, OSI for library science. इसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दिया है और बिहार के bihar librarian भर्ती को निकलवाने के लिए भी हमने एक अलग से जो है लिंक बनाया है जिसका डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दिया है दोस्तों। ये भारत का सबसे बड़ा लाइब्रेरी और इंफॉर्मेशन साइंस का चैनल है, इससे आप जुड़ जाइए ताकि आपको हर छोटी मोटी अपडेट जो है उसकी पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम में मिल जाएगी दोस्तों। जो विद्यार्थी bihar librarian की भर्ती परीक्षा की तैयारी करना चाहते हैं उन सभी से मेरा हाथ जोड़कर विनम्र निवेदन है कि प्लीज हमारे ऐप को डाउनलोड कीजिए। उसके बाद आप ऐप के अंदर बिहार वाला कोर्स में जाकर कुछ फ्री कंटेंट जरूर देखिए दोस्तों। जब आप फ्री कंटेंट देखोगे, फ्री कंटेंट देखोगे तो आपको पता चल जाएगा कि लाइब्रेरी साइंस को कैसे पढ़ा जाए दोस्तों।
तो मेरा वो संघर्ष, मेरा वो अनुभव जो आजकल मैं आपके साथ साझा कर रहा हूँ, ताकि आपको पता चले कि जो है लाइब्रेरी साइंस को कैसा पढ़ा जाए और जल्द आप भविष्य में लाइब्रेरियन बने, ऐसी मैं कामना करता हूं दोस्तों। अधिक जानकारी के लिए आप इस नंबर पे कभी भी कॉल कर सकते हैं और ये मेरे पर्सनल व्हाट्सअप नंबर है और मैं आपको जब भी टाइम मिलूंगा तो आपको जो है मैं हमेशा क्या करूंगा दोस्तों, आपको जो वापस रिप्लाई करूंगा दोस्तों। तो eight nine four nine double nine two three six one ये मेरे व्हाट्सअप नंबर है, फ़ोन भी कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। देखिए दोस्तों, आज का जो टॉपिक है, इस टॉपिक का नाम है INB। INB का मतलब होता है इंडियन नेशनल बिब्लियोग्राफी। तो सबसे पहले आज इस टॉपिक के बारे में चर्चा करने से पहले मैं बताना चाहता हूं कि INB जो एक टॉपिक है, जिसको हिंदी में फुल फॉर्म होती है इंडियन नेशनल बिब्लियोग्राफी। लेकिन इस टॉपिक को शुरू करने से पहले हमारा जो जो बेसिक टॉपिक है, उस बेसिक टॉपिक के बारे में चर्चा करते हैं। सबसे पहले टॉपिक हमारा है बिब्लियोग्राफी। क्या है दोस्तों? बिब्लियोग्राफी, ठीक है ना भाई। भाई INB तो जो है बिब्लियोग्राफी का पार्ट है। पहले हम INB का टॉपिक शुरू करने से पहले हमें ये समझना तो पड़ेगा भाई INB है क्या। सबको पता है कि INB एक ग्रंथ सूची है। ग्रंथ सूची का मतलब बिब्लियोग्राफी है। सबको पता है INB bibliography है, लेकिन सबसे पहले हम बिब्लियोग्राफी के बारे में जानते हैं। तो बिब्लियोग्राफी क्या है दोस्तों? बिब्लियोग्राफी को हिंदी में कहते हैं ग्रंथ सूची। क्या है दोस्तों? ग्रंथ सूची है। अब आपके दिमाग में सवाल आता है कि सर what is bibliography, कि आखिरकार बिब्लियोग्राफी है क्या, ठीक है दोस्तों। तो बिब्लियोग्राफी को हिंदी में कहते हैं ग्रंथ सूची, मतलब ग्रंथों की सूची, किताबों की जो सूची होती है उसको हम क्या कहते हैं दोस्तों? बिब्लियोग्राफी होती है। जैसे मान लीजिए आप कहीं पीएचडी कर रहे हैं, या फिर आप पीएचडी करते समय जब आप रिसर्च करते हैं किसी विषय के ऊपर, तो रिसर्च करते समय जो किताबों आप किताबें जो आपको दी जाती है जो है पेपर लिखने के लिए, जो उन किताबों की जो सूची होती है वो क्या कहलाती है? बिब्लियोग्राफी कहलाती है। या फिर किसी लेखक के द्वारा एक ही विषय पर बहुत सारी किताबें लिखी जाती हैं, तो वो एक लेखक के द्वारा जो एक ही विषय पर अलग अलग किताबें जो लिखी जाती है, उन किताबों की जो सूची है वो क्या कहलाती है दोस्तों? बिब्लियोग्राफी कहलाती है दोस्तों। लेकिन नॉट इसकी परिभाषा समझते हैं दोस्तों। परिभाषा ये है कि बिब्लियोग्राफी, ध्यान रखना, इधर देखिए आप, ठीक है। तो सबसे पहले इसकी परिभाषा क्या होती है, तो bibliography is a list of list of all the sources, list of all, list of all of sources, list of all of sources that that you have used, that you have used in in the process of In the process of in the process of researching researching your work, researching your work. इस परिभाषा को आप समझिए पहले। ये परिभाषा क्या कह रही है कि ये बिब्लियोग्राफी एक जो ग्रंथ सूची होती है, ए लिस्ट, लिस्ट का मतलब सूची, एक ग्रंथ सूची जो एक लिस्ट होती है ऑफ ऑल सोर्सेज। अब सोर्सेज का मतलब क्या होता है? स्रोत, ठीक है ना भाई। उन सभी स्रोतों की जो है एक लिस्ट होती है दैट यू हैव यूज्ड, जो आपने यूज किया है in the process of researching your work. जब आप किसी टॉपिक पर रिसर्च कर रहे थे, जब आपका एडमिशन होता पीएचडी में, जब आप किसी टॉपिक पर रिसर्च करते हैं तो रिसर्च करते समय आपको एक पेपर लिखना पड़ता है। तो पेपर लिखने के लिए आप अलग-अलग किताबें यूज करते हैं, ठीक है ना भाई। तो जब आप रिसर्च करते हैं तो आपको बहुत सारी किताबें दी जाती है, उन किताबों की जो लिस्ट होती है वो क्या कहलाती है? बिब्लियोग्राफी कहलाती है। या फिर किसी लेखक के द्वारा एक ही विषय पर बहुत सारी किताबें लिखी जाती है, उन किताबों इन, उन किताबों की जो सूची होती है वो क्या होती है दोस्तों? जो वो होती है आपकी ग्रंथ सूची होती है। क्या होती है दोस्तों? ग्रंथ सूची होती है दोस्तों, ठीक है दोस्तों। उसके बाद हम बात करते हैं कि बिब्लियोग्राफी। भाई आप हम INB पढ़ रहे हैं, सबको पता है कि भाई INB क्या होती है दोस्तों? ग्रंथ सूची होती है। क्या होती है? ग्रंथ सूची, ठीक है। तो अगला सवाल जो है कि बिब्लियोग्राफी जो शब्द है, ये बिब्लियोग्राफी शब्द है, ये कहाँ से लाया गया था? तो ध्यान रखना है कि बिब्लियोग्राफी जो ये वर्ड है, ये वर्ड कहाँ से लाया गया था दोस्तों? ये वर्ड लाया गया था ग्रीक लैंग्वेज से। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई बार परीक्षा के अंदर पूछा जाता है कि बिब्लियोग्राफी वर्ड जो है कौन सी भाषा से लिया गया है, कौन सी भाषा से लिया गया है दोस्तों। और दूसरी बात है कि ये बिब्लियोग्राफी जो वर्ड है, ये कई बार परीक्षा के अंदर सवाल पूछा जाता है कि जो ये बिब्लियोग्राफी जो वर्ड है कौन से दो शब्दों से मिलकर बना है, कौन से दो शब्दों से मिलकर बना है। सबको पता है कि भाई जैसे लाइब्रेरी जो है, लाइब्रेरी शब्द है, ये लेटिन भाषा का है और लेटिन भाषा के जो है लाइबर शब्द से बना है, ठीक है ना दोस्तों। जैसे कैटलॉग वर्ड है, ठीक है ना, ये भी जो है काटा प्लस लोगो से बना है। उसी तरीके से जो बिब्लियोग्राफी जो वर्ड है कौन से दो शब्दों से बना है दोस्तों, तो ध्यान रखना है बिब्लियोग्राफी वर्ड है बिब्लियन प्लस ग्राफियान, ठीक है ना, ठीक है ना। तो बिब्लियोग्राफी जो वर्ड है वो किससे बना है दोस्तों? बिब्लियन प्लस ग्राफियान, G R A P H E I N, ध्यान रखना कौन सा वर्ड है, ग्राफियान। ये कई बार परीक्षा के अंदर पूछा जाता है, G R A P H E I N. तो बिब्लियोग्राफी जो वर्ड है दो शब्दों से मिलकर बना है, बिब्लियन प्लस ग्राफियन। कौन सा वर्ड है? बिब्लियन प्लस ग्राफियन। ऐसे ही सवाल हमेशा परीक्षा के अंदर पूछा जाता है।
भाई आप INB पढ़ रहे हैं, टॉपिक तो हमारा INB है, इंडियन नेशनल बिब्लियोग्राफी। तो INB तो क्या है, ये बिब्लियोग्राफी है, लेकिन पहले अपन को पता होना चाहिए भाई बिब्लियोग्राफी क्या होती है। तो बिब्लियोग्राफी को ग्रंथ सूची कहते हैं। बिब्लियोग्राफी जो वर्ड है ये आपके ग्राफी कर देना, सॉरी सॉरी बाय मिस्टेक हो गया, एक मिनट, ठीक है ना, हाँ ठीक है, बिब्लियोग्राफी कर देना, बिब्लियोग्राफी, ठीक है दोस्तों। बिब्लियोग्राफी जो वर्ड है तो ये वर्ड जो है ग्रीक भाषा से लिया गया है और बिब्लियोग्राफी दो शब्दों से मिलकर बना, बिब्लियोन प्लस ग्राफियन। तो बिब्लियोन का मीनिंग क्या होता है दोस्तों? बिब्लियोन का मतलब होता है बुक्स। क्या होता है दोस्तों? बुक्स होता है। और ग्राफियन का मीनिंग क्या होता है दोस्तों? ग्राफियन का मतलब क्या होता है, सॉरी ग्राफियन का मीनिंग क्या होता है, ठीक है। और ग्राफियन का मीनिंग क्या होता है दोस्तों? तो ग्राफियन का मीनिंग होता है टू राइट। क्या होता है दोस्तों? टू राइट, लिखना होता है। क्या होता है दोस्तों? लिखना होता है, ध्यान रखना, ठीक है। सबको पता होना चाहिए कि बिब्लियोग्राफी जो है एक ग्रीक भाषा से बना है। ये सवाल कई बार परीक्षा के अंदर पूछा जाता है। और ग्रीक भाषा के दो शब्दों से, बिब्लियोन प्लस ग्राफियन। बिब्लियोन का मतलब होता है बुक्स, क्या होता है दोस्तों? बुक्स। और ग्राफियन का मतलब होता है टू राइट। क्या होता है दोस्तों? टू राइट होता है। ये चीज आपको ध्यान में रखना है। और इसका वास्तविक मीनिंग क्या होता है, बिब्लियोग्राफी का मीनिंग क्या होता है कि writing of books, writing of books, किताबें लिखना होता है, writing of books. And later on, later on changed to, लेकिन बाद में इसका मीनिंग चेंज कर दिया गया था और अब इसका मीनिंग क्या है, राइटिंग अबाउट बुक्स। क्या हो गया दोस्तों? राइटिंग अबाउट बुक्स हो गया। क्या हो गया दोस्तों? राइटिंग अबाउट बुक्स हो गया, ठीक है दोस्तों। बहुत ज्यादा डीपली मैं पढ़ा रहा हूं दोस्तों। आजकल जिस तरीके से पेपर आ रहे हैं, बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि सर पला उस टीचर उस जो है लेखक की किताब ले लो पास हो जाओगे। मैं फिर से कह रहा हूं, किसी एक किताब कभी भी आपको पास नहीं करा सकती है, ध्यान रखना। लाइब्रेरी साइंस के अंदर एक ही माइनस पॉइंट ऐसा है कि कि किसी एक किताब के अंदर पूरा कंटेंट नहीं होता है, आपको अलग अलग किताबें पढ़नी पड़ेगी, अलग अलग जो है चीज़ें लानी पड़ेगी। आज मैं जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ बहुत डीपली कंटेंट पढ़ा रहा हूँ, कम से कम मेरे पास दस यूनिवर्सिटी की किताबें हैं, उस कंटेंट को इकट्ठा करके मैं आपको दे रहा हूँ। और दस यूनिवर्सिटी किताबों का फोटोकॉपी कराने के लिए मुझे पच्चीस हजार रुपये लगे थे। कितने हजार रुपये लगे? पच्चीस हजार रुपये खर्च किए मैंने और सारी यूनिवर्सिटी का कंटेंट मैंने फोटोकॉपी करवाया, पीडीएफ थी सारी चीज़ें और फोटोकॉपी का आप रखा। और जैसे जैसे सिलेबस पढ़ते हैं, जैसे जैसे टॉपिक आता है वहाँ से हम आपको कंटेंट देते हैं दोस्तों। आपको मैं कंटेंट कहाँ से पढ़ा रहा हूँ? इग्नू का कंटेंट पढ़ा रहा हूँ, ईपीजी पाठशाला का कंटेंट पढ़ा रहा हूँ, टंडन यूनिवर्सिटी, बहुत सारी यूनिवर्सिटी की किताबें, जैसे टॉपिक उठा है वैसे मैं पढ़ा रहा हूँ दोस्तों।
ठीक है, तो पहला सवाल बनेगा कि बिब्लियोग्राफी वर्ड कौन सी भाषा से बना है? ग्रीक भाषा से बना है। कौन से दो शब्द है? बिब्लियोन। बिब्लियोन का मतलब होता है बुक्स यानी किताबें, ग्राफियन का मतलब होता है टू राइट, लिखना। तो बिब्लियोग्राफी का मतलब होता है writing of books and later change, लेकिन फिर उसका जो है, जो है क्या बोलते हैं, मीनिंग चेंज हो गया और अभी मीनिंग क्या चल रहा है? राइटिंग अबाउट बुक्स। क्या होता है दोस्तों? राइटिंग अबाउट बुक्स हो गया, ध्यान रखना। अब इसका मीनिंग बिब्लियोग्राफी का ये हो गया दोस्तों, ठीक है। और एक कई बार सवाल पूछा जाता है कि दोस्तों कि who is called father of bibliography, who is called father of bibliography, मतलब बिब्लियोग्राफी का पिता किसे कहा जाता है, मतलब ग्रंथ सूची का पिता। इसको हिंदी में क्या कहते हैं दोस्तों? ग्रंथ सूची का पिता। तो ग्रंथ सूची का पिता जो है किसे कहा जाता है दोस्तों? वो कहा जाता है कोनार्ड गेस्टनर। किसे कहा जाता है दोस्तों? कोनार्ड गेस्टनर को जो है बिब्लियोग्राफी का फादर कहा जाता है। ये कई बार सवाल पूछा जाता है दोस्तों कि who is called father of bibliography, bibliography का जो फादर है किसे कहा जाता है? तो बिब्लियोग्राफी का जो फादर है वो कहा जाता है कोनार्ड, किसको दोस्तों? कोनार्ड गेस्टनर को कहा जाता है। अब हम बात करते हैं आपके टाइप्स ऑफ बिब्लियोग्राफी। भाई बिब्लियोग्राफी की परिभाषा हमने पढ़ ली, बिब्लियोग्राफी कौन सी भाषा से आया था, ठीक है ना भाई, कितने किन शब्दों से बना था। अब हम पढ़ते हैं कि ग्रंथ सूची के प्रकार, ठीक है ना भाई, ग्रंथ सूची के प्रकार के, ग्रंथ सूची के बिब्लियोग्राफी के कितने प्रकार होते हैं? तो बिब्लियोग्राफी के पांच प्रकार होते हैं। पहला होता है नेशनल बिब्लियोग्राफी। क्या होता है दोस्तों? नेशनल बिब्लियोग्राफी, ठीक है ना, जिसको हिंदी में कहते हैं दोस्तों राष्ट्रीय ग्रंथ सूची। क्या कहते हैं दोस्तों? राष्ट्रीय ग्रंथ सूची कहते हैं। क्या कहते हैं? राष्ट्रीय ग्रंथ सूची कहते हैं। दूसरा जो होता है आपके सब्जेक्ट बिब्लियोग्राफी। क्या होता है दोस्तों? सब्जेक्ट बिब्लियोग्राफी, जिसको हिंदी में कहते हैं विषय ग्रंथ सूची। क्या कहते हैं दोस्तों? विषय ग्रंथ सूची कहते हैं दोस्तों, ठीक है। उसके बाद तीसरा जो होता है दोस्तों ट्रेड बिब्लियोग्राफी, ठीक है ना भाई, ट्रेड बिब्लियोग्राफी को क्या कहते हैं? व्यापार ग्रंथ सूची। क्या कहते हैं दोस्तों? व्यापार ग्रंथ सूची। फिर उसके बाद जो चौथा जो होता है, ये हमेशा कई बार पूछा जाता है, चौथा जो होता है वो होता है यूनिवर्सल, यूनिवर्सल बिब्लियोग्राफी। तो यूनिवर्सल का मतलब होता है सार्वभौमिक, सार्वभौमिक ग्रंथ सूची हो गया, ठीक है। उसके बाद पांचवा जो लास्ट होता है स्टेटिस्टिकल, स्टेटिकल, ठीक है, स्टेटिकल ग्रंथ बिब्लियोग्राफी होता है। तो स्टेटिकल को हिंदी में क्या कहते हैं दोस्तों? सांख्यिकी। क्या कहते हैं दोस्तों? सांख्यिकी जो है ग्रंथ सूची कहते हैं दोस्तों। तो कई बार परीक्षा के अंदर सवाल पूछा जाता है कि how many types of bibliography, bibliography के कितने प्रकार हैं? तो बिब्लियोग्राफी के पांच प्रकार होते हैं। पहला होता है नेशनल बिब्लियोग्राफी, दूसरा होता है सब्जेक्ट बिब्लियोग्राफी, तीसरा होता है ट्रेड बिब्लियोग्राफी, चौथा होता है यूनिवर्सल बिब्लियोग्राफी और पांचवा होता है स्टेटिकल बिब्लियोग्राफी। ध्यान रखना। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो टॉपिक कौन सा है दोस्तों? National bibliography. तो नेशनल बिब्लियोग्राफी के जो उदाहरण है, पहला है INB। क्या है दोस्तों? INB। और दूसरा जो है BNB। क्या है दोस्तों? BNB। तो, तो आज हम जो टॉपिक पढ़ रहे हैं वो अब शुरू होगा आपके कि नेशनल बिब्लियोग्राफी का जो है हमारा जो दो उदाहरण होते हैं INB, BNB। तो आज हम कौन सा टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं दोस्तों? INB पढ़ने जा रहे हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो आइए शुरुआत करते हैं INB। तो सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों INB। INB के बारे में हम बात करते हैं। INB को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? Indian national bibliography. तो भारतीय राष्ट्रीय ग्रंथ सूची INB की कल्पना पुस्तक वितरण अधिनियम उन्नीस सौ चौपन। तो आपको ध्यान रखना है कि डिलीवरी ऑफ बुक्स एक्ट, क्या है दोस्तों? डिलीवरी ऑफ बुक्स एक्ट, ठीक है ना, delivery sorry delivery of books act, ध्यान रखना, डिलीवरी ऑफ बुक्स एक्ट। तो कई बार सवाल पूछा जाता है कि डिलीवरी ऑफ बुक्स एक्ट कब आया था? 1954 में आया था। तो INB की कल्पना पुस्तक वितरण अधिनियम, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं डिलीवरी ऑफ बुक्स एक्ट, जो उन्नीस सौ चौपन में आया था, उसके प्रावधान के तहत राष्ट्रीय पुस्तकालय जो कलकत्ता द्वारा प्राप्त पुस्तकों के आधार पर अंग्रेजी सहित भारत की चौदह प्रमुख भाषाओं में वर्तमान प्रकाशनों को एक आधिकारिक ग्रंथ सूची रिकॉर्ड के रूप में की गई थी। तो आपको ध्यान रखना है कि सवाल, पहला सवाल क्या बनेगा? पहला सवाल बनेगा कि what is the full form of INB। INB की फुल फॉर्म क्या है कि इंडियन नेशनल बिब्लियोग्राफी। दूसरा सवाल बनेगा कि डिलीवरी ऑफ बुक्स एक्ट कब आया था? तो डिलीवरी ऑफ बुक्स एक्ट आया था उन्नीस सौ चौपन में आया था। उसके तहत INB जो हमारा जो नेशनल लाइब्रेरी है, राष्ट्रीय पुस्तकालय है कोलकाता में, तो वहां पर भारत की जो है चौदह भाषा है। कितनी भाषा दोस्तों? चौदह। भारत की जो फोर्टीन्थ लैंग्वेज है, चौदह जो भाषा है, उस चौदह भाषाओं में अलग चौदह भाषाओं की अलग अलग भाषाओं की जो ग्रंथ रिकॉर्ड है वो कहाँ पर है दोस्तों? वो वहां पर है, ध्यान रखना, राष्ट्रीय पुस्तकालय कोलकाता के अंदर है। क्योंकि आपको बताया कि डिलीवरी ऑफ बुक्स एक्ट के तहत जब कोई भी राइटर किताब लिखता है तो वो राष्ट्रीय पुस्तकालय में भेजा जाता है।
तो भारत के चौदह जो भाषाएं हैं, चौदह भाषाओं के अलग अलग जो ग्रंथ हैं वो ग्रंथ कहाँ पर पड़े हैं दोस्तों? INB में पड़े हैं, इंडियन नेशनल बिब्लियोग्राफी में। तो जब भी आप नेशनल लाइब्रेरी में जाओगे तो वहां पर भारत की चौदह अलग अलग भाषाओं के जो ग्रंथ हैं वो वहां पर आपको देखने को मिलेंगे दोस्तों। तो Indian National Bibliography has been conceived as an authoritative bibliographic record of current publication in 14 language of India including English. तो इंग्लिश भी है, ध्यान रखना, इंग्लिश सहित। तो ध्यान रखना भारत की कितनी लैंग्वेज है? चौदह लैंग्वेज है। कई बार सवाल परीक्षा के अंदर पूछा जाता है कि INB के अंदर जो है कितनी लैंग्वेजेस में जो है वहां पर ग्रंथ उपलब्ध होते हैं। तो ध्यान रखना चौदह भाषाओं अंग्रेजी सहित, ध्यान रखना अंग्रेजी भी चौदह में आती है, ध्यान रखना। Based on the books received by the National Library Kolkata under the provision of the Delivery Books Act उन्नीस सौ चौपन, ठीक है। तो पहला सवाल ये बनेगा आपके कि डिलीवरी ऑफ बुक्स एक्ट कब आया था? तो डिलीवरी ऑफ बुक्स एक्ट आया था उन्नीस सौ चौपन में आया था, ठीक है। और दूसरा ध्यान रखना कितनी लैंग्वेजेस है, तो ध्यान रखना है चौदह लैंग्वेजेस, ठीक है ना, चौदह भाषाएं इंक्लूडिंग इंग्लिश, ठीक है ना, जिसमें क्या है दोस्तों इंग्लिश भी शामिल है, ये चीज ध्यान रखना, ठीक है। और तीसरा सवाल बनेगा कि INB की फुल फॉर्म क्या होती है? इंडियन नेशनल बिब्लियोग्राफी, ठीक है। तीसरा सवाल बनेगा आपके कि INB की फुल फॉर्म क्या होती है? इंडियन नेशनल बिब्लियोग्राफी होते हैं। और चौथा सवाल बनेगा राष्ट्रीय पुस्तकालय जो कहाँ पर है दोस्तों? कोलकाता में। तो एक ही पेज से चार सवाल बन गए और ये चार सवाल हमेशा परीक्षा के अंदर पूछे जाते हैं दोस्तों, ठीक है। आगे यस, अब चौदह भाषा कौन कौन सी होती है? तो चौदह भाषा जो होती है, जब आप वहां पर जाते हो ना नेशनल लाइब्रेरी कलकत्ता में जाओगे वहां पर, तो वहां पर आपको जो है चौदह भाषाओं में जो है अलग अलग लेखक के जो ग्रंथ आपको मिलेंगे वहां पर। लेकिन वहां पर आप किस भाषा में पढ़ना चाहते हो तो उस भाषा का जो एक शॉर्ट सिंबल दिया हुआ है दोस्तों, ठीक है। जैसे आसाम भाषा है, ध्यान रखना, ये सवाल पूछा जाता है परीक्षा के अंदर, अभी आगे बताऊंगा मैं, लास्ट में बताऊंगा, ध्यान रखना। राजस्थान के थर्ड ग्रेड पेपर में पूछा गया था 2016 में सवाल, 2016 का पेपर हुआ था राजस्थान में, वहां पर पूछा गया था। तो आसाम की भाषा को वहां पर क्या लिखा होगा ग्रंथों पर? ASM। क्या होगा दोस्तों? जो भी ग्रंथ जो है आसामी भाषा में लिखा गया था या आसामी भाषा के जो ग्रंथ है वहां पर एक अलग जगह वहां पर ASM लिखा हुआ है। बंगाली को क्या लिखा हुआ है? BEN। Tamil को क्या लिखा हुआ है? टैम। तेलुगु को टेल, गुजरात को GUG, Hindi को हिंद और कन्नड़ को KN, Malayalam को MAL और मराठी को MAR। ये सवाल RSM, RSM SSB आरएसएम एसएसबी के द्वारा 2016 में राजस्थान में यह सवाल पूछा गया था कि मराठी के लिए कौन सा वर्ड आता है शॉर्ट में, तो मराठी के लिए कौन सा सिंबल हो गया, एम ए आर है, ये ध्यान रखना। संस्कृत के लिए एस ए एन, उड़िया के लिए ओ आर आई, उर्दू के लिए U, U R D, English के लिए इंग्लिश ई एन जी और पंजाबी के लिए पी एन। तो चौदह जो भाषाएं होती हैं मैंने आपको बता दिया, और ये हमेशा ध्यान रखना है मराठी को कैसे लिखा जाता है, उड़िया को कैसे है, ये शॉर्ट फॉर्म याद रखना है क्योंकि ये सवाल आ चुका था परीक्षा के अंदर, आगे हम सॉल्व करेंगे तब आपको पता चलेगा दोस्तों। तो वहाँ पर पूरे भारत की जो चौदह भाषाएं हैं, चौदह भाषाओं का जो अलग-अलग भाषाओं में जो है वहाँ पर है लेखकों के वहाँ पर ग्रंथ है दोस्तों। अब हम बात करते हैं कुछ ऐसी फैक्ट चीजें जो आपको ध्यान रखना है। परीक्षा के अंदर पहला सवाल आता है कि आईएनबी को प्रकाशित किया जाता है। सवाल को पढ़ना ध्यान रखना कि आईएनबी को प्रकाशित किया गया था, तो आईएनबी को जो प्रकाशित है ना, प्रकाशित जो है तो प्रकाशित कब किया गया था दोस्तों, उन्नीस सौ सत्तावन में। कब किया गया था दोस्तों, उन्नीस सौ सत्तावन में किया गया था। और आईएनबी को पब्लिश किसके द्वारा, प्रकाशित किसके द्वारा किया गया था दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट है, सेंट्रल रेफरेंस लाइब्रेरी। और ये सेंट्रल रेफरेंस लाइब्रेरी कहाँ पर है दोस्तों, तो सेंट्रल रेफरेंस लाइब्रेरी कोलकाता में है। कहाँ पर है दोस्तों, कलकत्ता के अंदर है, ध्यान रखना। और आईएनबी जो है वो आईएनबी कौन सा स्रोत है भाई, तीन तरह के स्रोत होते हैं, प्राइमरी सोर्स है, सेकेंडरी सोर्स है, टर्टरी सोर्स है, सोर्स है। तो प्राइम द्वितीयक स्रोत है, ध्यान रखना। कौन सा स्रोत में आता दोस्तों, द्वितीयक स्रोत में आता। आपने पढ़ा होगा कि तीन स्रोत होते हैं, तीन सोर्सेस होते हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्टरी। और आपने देखा होगा भाई बिब्लियोग्राफी जो होता है वो सेकेंडरी सोर्स में आता है। तो जब बिब्लियोग्राफी सेकेंडरी सोर्स में आता है तो आईएनबी तो बिब्लियोग्राफी है, तो ऑब्वियसली आईएनबी का कौन सा सोर्स होता है, ये थर्ड सोर्स होता है। तो यहाँ पर सवाल कितने बन गए मैं वो बता रहा हूँ। पहला सवाल बनेगा कि आईएनबी को कब पब्लिश किया गया था पहली बार, तो आईएनबी को पब्लिश किया गया था 1957 में। दूसरा सवाल बन गया आईएनबी को पब्लिश किसके द्वारा किया गया, सेंट्रल रेफरेंस लाइब्रेरी कलकत्ता के द्वारा पब्लिश किया गया था। तीसरा सवाल है कि आईएनबी किस प्रकार का स्रोत है, तो आईएनबी ध्यान रखना द्वितीयक स्रोत है, ये चीज आपको ध्यान रखना है। आईएनबी त्रैमासिक, त्रैमासिक का मतलब क्वार्टरली का पहला अंक निकाला गया, लेकिन केंद्रीय संदर्भ पुस्तकालय कलकत्ता पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा 15 अगस्त उन्नीस सौ अट्ठावन को जारी किया गया और उन्नीस सौ चौसठ से ये हर साल मासिक और संचय के रूप में प्रकाशित हो रही है दोस्तों। अच्छी तरीके से समझिए आप, क्या कीजिए, जब पहली बार आईएनबी को प्रकाशित किया गया था, ठीक है ना भाई, जब पहली बार आईएनबी को प्रकाशित किया था, कब प्रकाशित किया था, उन्नीस सौ सत्तावन में, तो उनकी जो अवधि थी वो अवधि क्या थी दोस्तों, त्रैमासिक, ठीक है ना।
वो क्या थी दोस्तों? त्रैमासिक, ठीक है ना। तो जब उन्नीस सौ सत्तावन में पहली बार जब उनको पब्लिश किया गया था उन्नीस सौ सत्तावन में उनकी त्रैमासिक थी, और किसके द्वारा पब्लिश किया गया था ये बताया था, सेंट्रल रेफरेंस लाइब्रेरी द्वारा प्रकाशित किया गया कलकत्ता में, लेकिन इसको रिलीज किया गया था। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। देखिए आईएनबी को पब्लिश किया गया था, तो आईएनबी को प्रकाशित किया गया था उन्नीस सौ सत्तावन में, लेकिन जब परीक्षा के अंदर आ जाए कि भाई आईएनबी को रिलीज किया गया था, तो रिलीज कब किया गया था? पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ अट्ठावन में पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। सिंस 1964 और उन्नीस सौ चौसठ से it is being published as monthly and cumulated every year. उसको हर महीने जो है इसको प्रकाशित किया जाता है दोस्तों। तो कहने का मतलब ये है दोस्तों कि जब उन्नीस सौ सत्तावन में ये प्रकाशित हुआ, फिर पंडित नेहरू के द्वारा उन्नीस सौ अट्ठावन में जब इसको रिलीज किया गया था, तो उस समय आईएनबी की जो फ्रीक्वेंसी थी, आईएनबी को जो पब्लिश किया जाता था तो वो हमेशा त्रैमासिक थी, ठीक है ना। तो उन्नीस सौ अट्ठावन से लगाकर उन्नीस सौ तिरसठ तक त्रैमासिक थी। फिर उसके बाद उन्नीस सौ चौंसठ से जो आईएनबी की जो है वो क्या है कि फ्रीक्वेंसी मंथली है। तो सवाल पूछा जाता परीक्षा के अंदर कि वर्तमान में आईएनबी की जो फ्रीक्वेंसी क्या है, आईएनबी की अवधि क्या है, तो ध्यान रखना आंसर क्या होगा दोस्तों, आईएनबी की अवधि, तो आईएनबी की अवधि है मंथली है। क्या है दोस्तों? मंथली है। ये चीज ध्यान रखना आपको, ठीक है। तो पहला सवाल बनेगा, ठीक है ना, आईएनबी की पब्लिकेशन उन्नीस सौ सत्तावन में, लेकिन आईएनबी को रिलीज किया गया पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ अट्ठावन में। तो पब्लिक पब्लिश्ड और रिलीज में बहुत ज़्यादा अंतर होता है, ये चीज़ ध्यान रखना आपको। उसके बाद हम बात करते हैं दोस्तों केंद्रीय संदर्भ पुस्तकालय, ठीक है ना, जिसे हम कहते हैं कि सेंट्रल रेफरेंस लाइब्रेरी। तो सेंट्रल रेफरेंस लाइब्रेरी क्या है, जो अभी आईएनबी को प्रकाशित की किए गए, आईएनबी को प्रकाशित किया गया था central library, central reference library, जिसकी खुद की स्थापना उन्नीस सौ पचपन कोलकाता ने अक्टूबर दिसंबर उन्नीस सौ सत्तावन में आईएनबी का पहला अंक प्रकाशित किया और पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ अट्ठावन को जारी हुआ था। तो कुल मिला के ध्यान रखना, कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। आईएनबी को पब्लिश किया गया था, तो आईएनबी पब्लिश हुआ था उन्नीस सौ सत्तावन में, और जबकि आईएनबी को क्या किया था दोस्तों, रिलीज किया गया था। तो रिलीज कब किया गया था? रिलीज किया गया था पंद्रह अगस्त, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ अट्ठावन में, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ अट्ठावन में। तो पब्लिश किया गया उन्नीस सौ सत्तावन में, जबकि रिलीज किया गया था पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ अट्ठावन को। मेरे साथ साथ आप भी नोट्स बनाइए, ताकि जब आप एक बार नोट्स बना के लिखोगे फिर याद करने में आपको बहुत मजा आएगा दोस्तों, ठीक है। तो सेंट्रल रेफरेंस लाइब्रेरी के द्वारा प्रकाशित किया जाता है और सेंट्रल रेफरेंस लाइब्रेरी की स्थापना उन्नीस सौ पचपन में हुई थी। तो publish the first issue of INB for in October November December 1957 और रिलीज किया गया था, रिलीज किया गया था 15 अगस्त उन्नीस सौ अट्ठावन में। लिप्सिस सॉफ्टवेयर और जीआईएसटी प्रौद्योगिकी का उपयोग करते हुए जून 2000 में पहला कंप्यूटरीकृत आईएनबी लाया गया था, ठीक है ना भाई। तब आईएनबी में पहले ऑरल चीजें होती थी, लिस्टें बनती थी, लेकिन फिर उसके बाद 2000, ये सवाल कई बार परीक्षा के अंदर पूछा जाता है कि भाई आईएनबी को, आईएनबी के अंदर जो लिस्ट थी किताबों की, उन किताबों की लिस्ट को जो है टेक्नोलॉजी के सहयोग से, ध्यान रखना टेक्नोलॉजी के सहयोग से जो है कब जो है इसको बनाया गया था। तो ध्यान रखना first computerised INB brought out in June 2000, इसको जून 2000 में इसको क्या किया दोस्तों, जो है कंप्यूटराइज्ड बनाया गया यूजिंग लिप्सिस सॉफ्टवेयर, लिप्सिस सॉफ्टवेयर का प्रयोग करते हुए एंड जीआईएसटी टेक्नोलॉजी। क्योंकि आपको पता है कि पहले लाइब्रेरी के अंदर मैनुअल काम होता था, अब आजकल डिजिटल लाइब्रेरी का प्रयोग हो गया था। मैनुअल में क्या होता है, रजिस्टर पुराने हो जाते हैं, दिमक लग जाता है, खराब हो जाता है। तो अब इन्होंने क्या किया कि जो जून 2000 में क्या किया इन्होंने अपने वहाँ लाइब्रेरी के अंदर जो है नेशनल लाइब्रेरी के अंदर एक लिप्सिस नाम का जो सॉफ्टवेयर लाया, उस सॉफ्टवेयर के अंदर जो है जितनी भाषाओं में जो ग्रंथ है, तो जितनी भाषाओं में ग्रंथ है हर भाषा का एक एक जो है कॉलम बनाकर सारी भाषाओं के ग्रंथों का जो है, जो है कहाँ अपलोड कर दिया था इन्होंने, जो अपने कंप्यूटर में अपलोड कर दिया था। तो कहने का मतलब लिप्सिस सॉफ्टवेयर और जीएसटी प्रौद्योगिकी का उपयोग करते हुए कब जो है आईएनबी को कंप्यूटराइज किया गया था, तो ये सवाल कई बार पूछा जाता था। आईएनबी को कंप्यूटरीकृत जून 2000 में किया गया था दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों आईएनबी की उपयोगिता। उपयोगिता का मतलब होता है यूटिलिटी, यूटिलिटी कि वास्तव में आईएनबी की क्या उपयोगिता होती है। पहला होता है देश के बौद्धिक उत्पादन का रिकॉर्ड रखता है, records the country's intellectual output. Intellectual output का मतलब होता है हमारे देश के अंदर बहुत बड़े बड़े महान महान लेखक हुए थे, उन लेखकों ने अपने दिमाग में जो विचारों से जो भी चीजें लिखी थी, उन लेखकों के जो लेखक के द्वारा जो चीजें लिखी गई थी, किताबें लिखी गई थी, बड़े बड़े ग्रंथ लिखे गए थे, उन ग्रंथों का रिकॉर्ड रखना काम किसका है दोस्तों, आईएनबी का है। उसके बाद अंग्रेजी सहित भारत की चौदह भाषाओं के ग्रंथ सूची डेटा को एक साथ लेकर आया था। अगर आपको अगर नेशनल लाइब्रेरी जो कलकत्ता की है, अगर आपको किसी भाषा का कोई भी ग्रंथ अगर आपको देखना है तो आप कोलकाता में नेशनल लाइब्रेरी में चले जाइए, वहां पर आपको दिख जाएगा दोस्तों। तो graphical data of 14 language of India including English brought out रूप हो जाएगा। तीसरा हो जाएगा पुस्तकों और प्रकाशकों के लिए व्यापक प्रचार का स्रोत, a source of wide publicity for books and publishers. और जो भी लोग जो है कोई बुक्स लेना चाहता है, नई नई किताबें मंगाना चाहता है, तो उसकी जो लिस्ट है वहां पर आपको मिल जाएगी। उस लिस्ट के माध्यम से आपको पता चल जाएगा कौन सी किताब आपको वहां पर लेनी है।
और सबसे इंपॉर्टेंट है लाइब्रेरियन और पुस्तक विक्रेता के लिए पुस्तक चयन उपकरण है। तो ध्यान रखना, परीक्षा में सवाल पूछा जाता है कि आईएनबी को क्या कहा जाता है, तो आईएनबी जो ध्यान रखना बुक सिलेक्शन टूल है फॉर लाइब्रेरियन और बुक। जैसे मान लीजिए कि आप पहली बार अपने स्कूल में लाइब्रेरी स्थापित करने जा रहे हो, अब आपको कौन कौन सी किताबें लानी चाहिए, कैसे लानी चाहिए, कैसा पता करोगे आप? तो वहाँ पर आप जो आईएनबी में जाकर वहाँ पर आपको पूरी लिस्ट आ जाएगी कि भाई कौन कौन सी किताब लेनी है। तो इसलिए ध्यान रखना वहाँ से आपको, क्योंकि आईएनबी एक बुक सिलेक्शन टूल भी होता है, किताबों को चयन करने का साधन है। तो वह आईएनबी की लिस्ट में, क्योंकि वहाँ पर हर भाषा की किताबों की लिस्ट बनी हुई होती है, जिस भाषा जो जिस भाषा की कोई किताब आपको मंगानी है, लाइब्रेरी बनानी है, तो आप कोई भी भाषा की किताब वहाँ पर प्राप्त कर सकते हैं दोस्तों। तो कहने का मतलब जो है आईएनबी एक बुक सिलेक्शन टूल भी माना जाता है फॉर लाइब्रेरियन और बुक बुक के लिए। उसके बाद हम बात करते हैं, ये संस्कृति मंत्रालय जीओई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अधीनस्थ कार्यक्रम के रूप में कार्य करता है। तो आईएनबी एक सबॉर्डिनेटेड ऑफिस है of ministry of culture government of India. Government of India के जो सांस्कृतिक जो कार्य मंत्रालय है उसके अंदर कार्य करता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट। बी एस केसवन को आईएनबी का जनक कहा जाता है दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट। कई बार परीक्षा के अंदर ये सवाल पूछा जाता है कि who is called the father of INB? INB का फादर किसे कहा जाता है? आईएनबी का फादर कहा जाता है बी एस केसवन, ध्यान रखना। बी एस केसवन कौन थे पता है? He was the first librarian, he was the first librarian of National Library, first librarian of National Library, National Library of India, National Library of India, ठीक है ना दोस्तों। तो ध्यान रखना बी एस केसवन जो थे नेशनल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया जो 1948 में बनी थी उसके पहले लाइब्रेरियन थे। वो क्या थे दोस्तों? पहले लाइब्रेरियन थे, ध्यान रखना। तो बी एस केसवन साहब जो थे वो पहले लाइब्रेरियन थे, ये ध्यान रखना, ठीक है। आगे देखिए, यस, आगे कई बार सवाल ये भी पूछा जाता है कि आईएनबी को दो भागों में व्यवस्थित किया जाता है। सवाल आपको ध्यान रखना है, सवाल को यहाँ पकड़िए आप कि आईएनबी को जो है दो अलग-अलग जो पार्ट होते हैं उसके हिसाब से व्यवस्थित किया जाता है। पहला होता है दोस्तों जनरल पब्लिकेशन, ठीक है ना। तो पहला जो है वो क्या होता है दोस्तों, जनरल पब्लिकेशन में, और दूसरा जो होता है गवर्नमेंट पब्लिकेशन। क्या है दोस्तों? गवर्नमेंट पब्लिकेशन। ये भी सवाल कई बार पूछा जाता है। तो ध्यान रखना है आईएनबी को अरेंजमेंट करने के लिए दो अलग-अलग भाग बने हुए।
एक तो होता है जनरल पब्लिकेशन, जो आम जो पब्लिकेशन जो भी किताबें उनके पास आती है, जनरल पब्लिकेशन की जो किताबें आती है उनको अलग तरीके से अरेंजमेंट किया जाता है, उनको अलग तरीके से व्यवस्थित किया जाता है। और दूसरा होता है गवर्नमेंट पब्लिकेशन, जो गवर्नमेंट के द्वारा गजट वगैरह पारित किया जाता है या गवर्नमेंट का कोई आदमी जो होता है वो कोई लिखता है सारी चीज़ें, तो उनका जो पब्लिकेशन को अलग से सेट किया जाता है। तो ध्यान रखना, कई बार परीक्षा के अंदर सवाल आता है कि आईएनबी को कितने भागों में व्यवस्थित किया जाता है, तो आईएनबी को ध्यान रखना है कि दो भागों में व्यवस्थित किया जाता है, एक तो है जनरल और दूसरा है गवर्नमेंट हो जाएगा। ठीक है, वर्तमान में आईएनबी में तीन भाग है, ध्यान रखना। कितने भाग है दोस्तों? तीन भाग है। पहला जो भाग है याद कर लेना क्लासिफाइड, दूसरा पहला जो भाग है क्लासिफाइड वर्गीकृत, दूसरा भाग है आपके ऑथर एंड टाइटल। क्या है दोस्तों? ऑथर एंड टाइटल, और ऑथर एंड टाइटल सूचकांक हो गया, ऑथर एंड टाइटल सूचकांक, और तीसरा हो जाएगा सब्जेक्ट इंडेक्स। क्या है दोस्तों? सब्जेक्ट इंडेक्स है। ये कई बार सवाल पूछा जाता है कि how many parts INB consist, INB के कितने भाग होते हैं? तो आईएनबी के तीन भाग होते हैं। पहला हो गया क्लासिफाइड जिसको वर्गीकृत कहते हैं, दूसरा हो गया ऑथर एंड टाइटल इंडेक्स जिसे हिंदी में कहते हैं लेखक और शीर्षक सूचकांक, और तीसरा होता है विषय सूचकांक जिसे हिंदी में क्या कहते हैं दोस्तों? सब्जेक्ट इंडेक्स कहते हैं। क्या कहते हैं? Subject index. तो सीधा सवाल बनेगा कि आईएनबी में कितने भाग होते हैं? तीन भाग, classified, author and title index और सब्जेक्ट इंडेक्स। लेकिन सवाल यूं भी बन सकता है कि आईएनबी को व्यवस्थित कितने भागों में किया जाता है? तो व्यवस्थित ध्यान रखना, ये रहा अरेंजमेंट। अरेंजमेंट का मतलब क्या होता है? व्यवस्थित। तो व्यवस्थित ध्यान रखना दो भागों में किया जाता है, पहला जनरल पब्लिकेशन और दूसरा जो है आपके ध्यान रखना क्या होगा, वो गवर्नमेंट पब्लिकेशन हो गया दोस्तों। अब जो आईएनबी है, तो आईएनबी को आपको पता है कि आईएनबी को पहली बार रिलीज किया गया था उन्नीस सौ अट्ठावन में। तो उन्नीस सौ अट्ठावन से लगाकर तिरसठ तक आईएनबी की जो अवधि क्या थी, अवधि थी वो क्या थी, थी दोस्तों? त्रिमासिक थी। जब आईएनबी को पहली बार प्रकाशित किया गया था, रिलीज किया गया था उन्नीस सौ अट्ठावन में, तो आईएनबी का जो उस समय जो अवधि थी वो अवधि क्या थी? त्रैमासिक थी। लेकिन उन्नीस सौ चौसठ से लगाकर अब तक ध्यान रखना, तो उन्नीस सौ चौसठ से तिरानवे तक मासिक रूप से इसको प्रकाशित किया गया था। लेकिन तीसरा पॉइंट ये है कि भाई पूछ ले भाई प्रेजेंट टाइम में आईएनबी की जो अवधि क्या है, तो एट प्रेजेंट वर्तमान में जो आईएनबी की जो फ्रीक्वेंसी है, ठीक है ना, आईएनबी की जो फ्रीक्वेंसी है, आईएनबी की जो जो है अवधि है, तो वो अवधि क्या है दोस्तों? वर्तमान में क्या है दोस्तों? मंथली है। ये कई बार परीक्षा के अंदर पूछा जाता है। तो वर्तमान में आईएनबी को हमेशा मंथली, मासिक रूप से इसको प्रकाशित किया जाता है दोस्तों। तो वर्तमान में भी ध्यान रखना आईएनबी की जो अवधि क्या है दोस्तों, कई बार सवाल पूछा जाता है कि what is the frequency of INB. INB की अवधि क्या है वर्तमान में, तो वो होगी ध्यान रखना मंथली होगी। क्या होगी दोस्तों? मंथली होगी दोस्तों। ठीक है दोस्तों, कैसा लगा टॉपिक आज आईएनबी का? मेरे साथ अच्छे अच्छे नोट्स बनाए हैं आप। जब ये टॉपिक आप नोट्स बना के लिखोगे ना, <coughs> जब ये टॉपिक नोट्स बनाकर आप लिखोगे, जब उसको दूसरी बार रिवीजन करोगे ना, तो मजा आ जाएगा पढ़ने का दोस्तों। दोस्तों मैं एक फिर से कहना चाहता हूं कि मेरे ईश्वर ने मुझे कहीं ना कहीं एक अवसर दिया था। 2018 में भर्ती आई थी राजस्थान में, 19 में पेपर आउट हो गया था, 20 में कोरोना आ गया था। करीबन ढाई साल बाद हमारा एग्जाम हुआ था और ढाई साल में इतना कंपटीशन बढ़ गया था। तो उस समय राजस्थान में कट ऑफ गई थी 80%। कितनी गई थी? 80% कट ऑफ गई थी और मैंने पिचासी परसेंट, एटी फाइव परसेंट लाकर और टॉप रैंक से मैंने राजस्थान के अंदर लाइब्रेरियन पद पर मैंने ज्वाइन किया था। आज मैं राजस्थान के जोधपुर जिले में और जोधपुर जिले की मोस्ट ऑफ टॉप स्कूल में लाइब्रेरियन के रूप में कार्य कर रहा हूं दोस्तों। ठीक है, और जब लाइब्रेरियन में फ्री हो जाता हूं मैं कई बार बच्चों को इंग्लिश भी पढ़ाने जाता हूं, because before becoming librarian I was a lecturer of English in private school. ठीक है दोस्तों, तो मैं इंग्लिश का लेक्चरर ही था, इसलिए तो मैं आपको अच्छा से अच्छा कंटेंट दे पाता हूँ, क्योंकि कंटेंट मैं आप लोगों के लिए इग्नू, इग्नू की किताबों से लेता हूँ, ईपीजी पाठशाला से लेता हूँ, दिल्ली यूनिवर्सिटी की किताबों से लेता हूँ, ताकि सारा कंटेंट मैं आपको एक जगह दे दूँ, ताकि आपका समय बच सके और आपका जो पैसा बच सके। ठीक है दोस्तों, आइए शुरुआत करते हैं। पहले सवाल का आंसर बताइए। देखिए पहला जो सवाल है, पहला सवाल यह कह रहा है कि दोस्तों आईएनबी पहली बार प्रकाशित हुआ था, तो ये सवाल आया था आरपीएससी 2016 के अंदर कॉलेज लाइब्रेरियन के अंदर। कहां पर सवाल आया था दोस्तों? ये सवाल आया था कॉलेज लाइब्रेरियन के लिए। इतना कंफ्यूज कर दिया है कि अक्टूबर सत्तावन होगा, अक्टूबर चौपन, ये अट्ठावन। तो मुझे पता था आप लोग इसमें कंफ्यूज होंगे और इसमें होंगे, तो लेकिन ध्यान रखना है कि पब्लिकेशन पूछा इन्होंने, क्या पूछा इन्होंने? पब्लिश। तो ध्यान रखना आईएनबी को जो पब्लिश किया गया था अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन में। कब किया था दोस्तों? अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन में इसको पब्लिश किया गया था और 15 अगस्त उन्नीस सौ अट्ठावन को इसको रिलीज किया गया था दोस्तों। ठीक है दोस्तों, और सबसे पहले मैं इस क्लास के माध्यम से ये कहना चाहता हूं कि आप लोगों ने मेरी जो किताब है वॉल्यूम वन, आप लोगों ने मेरी किताब जो वॉल्यूम वन है इसका बहुत ज़्यादा आपने मुझे प्रेम दिया, इस किताब की बहुत ज़्यादा सराहना की गई पूरे भारत में। ये किताब कश्मीर से लगाकर कन्याकुमारी तक के लाइब्रेरी साइंस के बच्चों के हाथों में ये किताब गई है, इसलिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। जल्द आप लोगों के लिए सेकंड वॉल्यूम लेकर आ रहा हूँ दोस्तों। सेकंड वॉल्यूम भी ध्यान रखना, इसके अंदर बारह ओल्ड पेपर होंगे, ध्यान रखना।
बाहर पुराने पेपर होंगे, अलग अलग जगह के पुराने पेपर होंगे और पूरा कंटेंट बाईलिंगुअल का होगा। बहुत सारे विद्यार्थी कहते हैं सर ये पुराने पेपर तो सर हाँ, हर जगह मिलते हैं, तो मैंने कहा भाई लेके आ जाओ आप, लेकिन बाईलिंगुअल आपको कहीं नहीं मिलेगा। और लाइब्रेरियन बनने के लिए आपको क्वेश्चन और ऑप्शन बाईलिंगुअल को अभी से आदत डालना पड़ेगा। बहुत सारे विद्यार्थी कहते हैं सर सर हिंदी, अगर प्योर हिंदी में पढ़ोगे, बहुत सारे विद्यार्थी अलग अलग जगह से मेरे पास आते हैं कि सर वो पढ़ाते हैं, वो पढ़ाते हैं, वो पढ़ाते हैं। मैंने कहा सब अच्छा पढ़ाते हैं, लेकिन मैं आपको गलत सलाह नहीं दूंगा। आपको अभी से हैबिचुअल होना पड़ेगा कि क्वेश्चन और ऑप्शन हिंदी और इंग्लिश दोनों में पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि किताबों के अंदर अलग हिंदी होती है और एग्जाम के अंदर शुद्ध हिंदी आती है, आपको हवा ही नहीं लगेगी वहां पर। तो इसलिए हमेशा ध्यान रखना जब भी कोई चीज़ शुरू कर रहे हो सही तरीके से। तो बाईलिंगुअल कंटेंट है आपका और इसका सॉल्यूशन इस बार मैं D triple S B ISRO का paper, A E S, high court, बहुत सारे पेपर दे रहा हूँ ताकि ये किताब जल्द मैं लॉन्च करने वाला हूँ और जिस दिन लॉन्च होगी तो मैं आपको बता दूंगा दोस्तों। तो ये सेकंड वॉल्यूम बहुत जल्द आपको देखने के लिए मिलेगा दोस्तों। और जो विद्यार्थी bihar librarian भर्ती परीक्षा की तैयारी करना चाहते हैं तो मैं आप सभी से निवेदन करता हूं कि प्लीज़ आप ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। क्या कीजिए, आपको ऐप को डाउनलोड कीजिए। तो आप लोगों के लिए सबसे मैं बता रहा हूं न्यू अपडेटेड कोर्स, आप सभी लोगों के लिए हम क्या लेकर आ रहे हैं, न्यू अपडेटेड कोर्स। हर एक टॉपिक का क्या है दोस्तों, आप ऐप में जाइए, हर एक टॉपिक का वीडियो मिलेगा। वीडियो के नीचे आपको क्या मिलेगा दोस्तों, पीडीएफ मिलेगा और पीडीएफ के नीचे आपको क्या मिलेगा, टेस्ट मिलेगा। और जल्द जैसे ही बहाली आएगी, बहाली के बाद हर एक टॉपिक का live MCQ batch, live MCQ batch लेकर आएंगे, ताकि आपको जो भी डाउट है तो अभी नोट्स बना लीजिए, वीडियो देख लीजिए, टेस्ट दे दीजिए, जल्द लाइव एमसीक्यू वीडियो लेकर आएंगे, ताकि क्या है कि ताकि क्या है कि आपका डाउट है उस टॉपिक से संबंधित वो आप हमारे साथ लाइव चर्चा कर सकते हैं दोस्तों। अभी आपका 50% ऑफर चल रहा है, ठीक है ना, जो 4000 का जो कोर्स है वो हम 1999 में दे रहे हैं और आप कभी भी ऐप को डाउनलोड डाउनलोड कर सकते हैं। ये मेरे पर्सनल व्हाट्सअप नंबर है, आप कभी भी आ सकते हैं दोस्तों। अगला सवाल है दोस्तों, ये देखो कि भारतीय राष्ट्रीय ग्रंथ सूची आईएनबी खंडों का कंप्यूटरीकृत निर्माण कब से शुरू हुआ था? मतलब आईएनबी को ध्यान रखना है, कंप्यूटराइज्ड कब बनाया गया था, तो ध्यान रखना, अभी मैंने पढ़ाया था आईएनबी को कंप्यूटराइज्ड बनाया था जून जून 2000 में, ध्यान रखना। तो आईएनबी को कंप्यूटराइज्ड कब किया गया था? जून 2000 में। यह सवाल भी आरएसएम एसएसबी बोर्ड 2016 में आया था, ठीक है। यस, अगला सवाल और आ गया कि आईएनबी निर्माता द्वारा मराठी भाषा के लिए उपयोग किया जाने वाला प्रतीक कौन सा है? मैंने क्या कहा था, ये लैंग्वेज का क्या है, सिंबल है। तो इन्होंने कौन सी भाषा का पूछा था, मैंने अभी बताया था। टोटल कितनी भाषा है दोस्तों? टोटल ध्यान रखना है चौदह भाषा है। चौदह भाषाओं के जो ग्रंथ है जो चौदह भाषाओं के जो ग्रंथ है, चौदह भाषाओं का जो ग्रंथ है वहां पर आपको मिलेगा। लेकिन इन्होंने पूछा कि मराठी भाषा के लिए, तो मराठी भाषा के लिए सिंबल कौन सा है दोस्तों? एम ए आर है। कौन सा है दोस्तों? एम ए आर है। आरपीएससी 2016 कॉलेज के अंदर सवाल आया था, ध्यान रखना, कॉलेज के अंदर सवाल आया था कि आईएनबी को दो भागों में व्यवस्थित किया जाता है। तो जिसमें पहले भाग का नाम दे दिया इन्होंने जनरल पब्लिकेशन, मैंने अभी पढ़ाया था। तो आईएनबी को दो भागों में व्यवस्थित किया जाता है, पहला जनरल पब्लिकेशन और दूसरा कौन सा है दोस्तों? गवर्नमेंट पब्लिकेशन। दूसरा कौन सा है दोस्तों? Government publication. अभी मैंने आपको कराया था। ये देखिए कॉलेज लाइब्रेरियन के अंदर, कॉलेज लाइब्रेरियन के अंदर ये सवाल पूछा गया था दोस्तों। अगला सवाल है आईएनबी की फुल फॉर्म क्या है? तो आईएनबी की फुल फॉर्म क्या है? Indian national bibliography. क्या दोस्तों? तो इंडियन नेशनल बिब्लियोग्राफी हो गया, ध्यान रखना, ठीक है। या नेशनल है या नॉर्थन है, तो नॉर्थन नहीं होगा, तो आपका ध्यान रखना ये सी हो जाएगा, इंडियन नेशनल बिब्लियोग्राफी है, ध्यान रखना। ये आया था सवाल, ठीक है, इंडियन नेशनल बिब्लियोग्राफी, ठीक है दोस्तों। यस, ये तमिलनाडु के सेट के एग्जाम में आया था 2012 में। ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा स्रोत भारत में प्रकाशित और उपलब्ध सभी अंग्रेजी पुस्तकों को शामिल करने का प्रयास करता है? कि भारत के अंदर ऐसा कौन सा सोर्स है जो अंग्रेजी के साथ साथ और भी अन्य भाषाओं का जो क्या करता है दोस्तों, जो है शामिल करता है। तो भारत के अंदर चौदह भाषाओं का जो सोर्स है और सभी भाषाओं के ग्रंथ है वो, वो कहाँ पर मिलेंगे? इंडियन नेशनल बिब्लियोग्राफी। कहाँ पर मिलेंगे दोस्तों? आईएनबी में। इंडियन नेशनल बिब्लियोग्राफी इसका सही आंसर होगा दोस्तों। अगला सवाल है, ये केवीएस 2015 के अंदर पूछा गया था, what is the frequency of INB, Indian National bibliography, bibliography की जो फ्रीक्वेंसी क्या है? तो आईएनबी की फ्रीक्वेंसी अभी वर्तमान में क्या है दोस्तों? मासिक है। क्या है दोस्तों? मासिक है। ये चीज आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। यस, केवीएस 2015 के अंदर सवाल पूछा गया था कि आईएनबी में शामिल भाषा पुस्तकों की संख्या कितनी है, number of the language books, के वहां पर जो किताबें हैं कितनी भाषाओं में उपलब्ध है आईएनबी में। तो मैंने अभी बताया था आपको कितनी भाषाओं में उपलब्ध है दोस्तों, चौदह भाषाओं में वहां पर ग्रंथ उपलब्ध हैं दोस्तों। ये चीज आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। आप सभी लोगों ने मुझे मुझे इतना प्रेम और स्नेह दिया था कि हमने आज से 18 महीने पहले ही, 18 महीने ही पहले हमने राजस्थान का बैच शुरू किया था। तो पूरे राजस्थान के अंदर जो नैना सैनी है, नैना सैनी जो है पूरे राजस्थान में इन्होंने थर्ड रैंक प्राप्त की थी। क्या की थी दोस्तों? थर्ड रैंक इन्होंने प्राप्त की थी। और और इन्होंने पूरे राजस्थान में तीसरी रैंक प्राप्त की थी। और हमने पिछली बार राजस्थान के अंदर 120 बच्चों का यहाँ पर सिलेक्शन दिया है कि जल्द इस बार बिहार के बच्चों को भी शानदार सिलेक्शन देने वाले हैं दोस्तों। और अधिक जानकारी के लिए आप इस जो है टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए आप, और इसमें क्या बोलते हैं कि दोस्तों कि आप ऐप डाउनलोड कीजिए। मैं लास्ट में जाते हुए आपसे मैं यही कहना चाहता हूँ कि देखिए दोस्तों कि बिहार के बच्चे जो होते हैं ना बहुत ज़्यादा इनोसेंट होते हैं, और आज तक मुझे जो रिस्पेक्ट जिन बच्चों ने दी है वो सबसे ज़्यादा रिस्पेक्ट मुझे बिहार के बच्चों से बिहार के बच्चों से मिली थी। क्योंकि बिहार के बच्चे जब भी फ़ोन करते हैं ना, सब प्रणाम सर, सीधा एक ही वर्ड निकलता, एक ही वर्ड निकलता है, चाहे वो मेरे उम्र से बड़ा हो चाहे छोटा हो। बिहार का विद्यार्थी जब भी मैं बात करता हूँ सीधा सबसे पहले एक ही वर्ड निकलता है, प्रणाम सर। तो बिहार के प्रति बहुत ज़्यादा मुझे जो है क्या कह सकते हैं कि मेरा अटैचमेंट हो गया है। बहुत सारे बच्चे फ़ोन भी करते हैं क्योंकि बिहार के जो बच्चे हैं लाइब्रेरी साइंस में कम फील्ड है, क्योंकि लाइब्रेरी साइंस में बिहार में पंद्रह सालों के बाद कोई वैकेंसी आ रही है, सबके पास डिग्री डिप्लोमा है, लेकिन बेरोजगारी बहुत ज़्यादा है, लाइब्रेरियन की बहाली आई नहीं है। अब लोग हम लोग मिलकर प्रयास कर रहे हैं और आठ तारीख को सुबह ट्वीट भी हमें करना है हैशटैग bihar librarian नोटिफिकेशन को लेकर। तो बिहार लाइब्रेरी के जो विद्यार्थी हैं मैं उनसे ये कहना चाहता हूँ दोस्तों कि जहाँ से जहाँ कहीं से भी पढ़ो, पहले आप ध्यान रखना यूट्यूब पे टीचर्स के जो है ना सारे टीचर्स के जो वीडियो देखो आप, जिस टीचर की भाषा आपको समझ में आती है, जिस टीचर का पढ़ाने का अच्छा तरीका लगता है, वहाँ से कोर्स लीजिए। लेकिन कोर्स लेने से पहले मैं फिर से बार बार ये कह रहा हूँ कि आप उस ऐप के अंदर जाइए, क्योंकि देखो यूट्यूब पर बातें करना बहुत ज़्यादा आसान होता है। मैं लाइव क्लास पढ़ाऊंगा, मैं आपको क्या बोलते हैं टॉपिक वाइज टेस्ट दूंगा, मैं पार्ट वाइज टेस्ट दूंगा, मैं वो करूंगा, मैं वो करूंगा। देखिए बातें कहना बहुत ज़्यादा आसान होता है, लेकिन वास्तविक स्थिति क्या है ऐप के अंदर, तो ऐप के अंदर जाके देखो कि भाई ऐप के अंदर जो है बाइलिंगुअल कंटेंट है कि नहीं है, टेस्ट सीरीज है कि नहीं है, पार्ट वाइज टेस्ट है कि नहीं है, पुराने पेपर है कि नहीं है, ठीक है ना भाई, रिकॉर्डेड क्लासेज है कि नहीं है, लाइव क्लास होगी कि नहीं होगी, एमसीक्यू वीडियो है कि नहीं है। तो इसलिए मेरे कहने का मतलब है जहाँ से भी पढ़ो आप उस टीचर के ऐप के अंदर जाके देखो, फ्री कंटेंट देखो आप, फ्री कंटेंट से आपको पता चल जाएगा कि वास्तव में सर जो है कैसे पढ़ाते हैं, उनका कंटेंट कैसा होता है, पढ़ाने का तरीका कैसा होता है। क्योंकि यूट्यूब एक एक ओपन प्लेटफॉर्म है, यहाँ पर कोई भी आके कुछ भी बोल सकता है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन मेरा कहना मानिए, आप बहुत ज़्यादा इनोसेंट है, बहुत ज़्यादा भोले हो आप बिहार के विद्यार्थियों, इसलिए हमेशा ध्यान रखना है कि इसलिए हमने बिहार की जो फीस है, हमने बिहार की जो फीस है केवल एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे रखी थी। पहले हमने फीस रखी थी चार हज़ार, अभी हमारा ये फिफ्टी परसेंट ऑफर है, तो फिफ्टी परसेंट ऑफर के साथ हमने ये फीस रखी। ये फीस ना तो कम होगी ना ज़्यादा होगी, क्योंकि हम आपको पहला पेपर पढ़ा रहे हैं, सेकंड पेपर पढ़ा रहे हैं आप लोगों को, ठीक है ना, टॉपिक वाइज टेस्ट दे रहे हैं, पार्ट वाइज टेस्ट दे रहे हैं, बाईलिंगुअल पढ़ा रहे हैं ताकि आपका सिलेक्शन जल्द हो सके दोस्तों। इसलिए ऑफर ऑफर कोई मतलब नहीं है। देखो ऑफर वो लोग देखते हैं जिनको बिजनेस करना होता है। भाई मुझे तो बिजनेस करना नहीं है, क्योंकि आप लोगों की दुआ से और ईश्वर की कृपा से मैं तो राजस्थान गवर्नमेंट स्कूल के अंदर सेटल्ड हूँ, मेरे पास तो नौकरी है, हर महीने सिक्सटी थाउजेंड रुपये मुझे मिलता है, तो मुझे किस बात का जो है पैसा कमाना, मुझे पैसा गवर्नमेंट जब तक रिटायरमेंट होगा तब तक मुझे जो है देगी गवर्नमेंट पैसा, और जो मुझे चाहिए दाल रोटी के वो मुझे मिल जाता है, कोई बड़ा मुद्दा नहीं है। लेकिन इसलिए मैं ऑफर इसलिए नहीं देते हैं कि सर ये लिमिटेड फीस है, हम सब कुछ इसके अंदर आपको दे देते हैं। तो इसलिए हमारा मेरा कभी भी उद्देश्य नहीं रहा है कि कोर्स बेचना है, मेरा हमेशा उद्देश्य रहा है कि आप लोगों को अच्छा सा कंटेंट देना है, आप लोगों को लाइब्रेरी साइंस कैसे पढ़नी है वो सिखानी है दोस्तों। क्योंकि आजकल नए नए बच्चे आ जाते हैं, बहुत सारे लोगों की बातों में आ जाता है, इसलिए आपको बातों में नहीं आना है। आपको हर एक टीचर की जो है कम से कम 10-10 क्लास यूट्यूब पर आपको देखनी है, फिर उसके ऐप के अंदर जाना है, फिर उसके बाद उस टीचर के जो दिए गए नंबर पे कॉल करना है, पूरी रिपोर्ट लेनी है, उसके बाद कोर्स करना है। क्योंकि 2000 जो है आप लोगों के लिए बहुत बड़ी रकम है, एक बेरोजगार विद्यार्थी के लिए ये 2000 जो पैसा है, ये रुपया है, तो बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इसलिए क्योंकि आजकल बहुत सारे विद्यार्थी आ रहे हैं हमारे यहाँ पर, हमने वहाँ से कोर्स ले लेता, हमने वहाँ से कोर्स ले लेता, हमें आपके बारे में पता नहीं था, तो वो तो सर आपकी गलती है। इसलिए आप यूट्यूब पर जो आप आए हो तो सारे टीचर्स का पढ़ो टॉपिक वाइज, और जिस टीचर की भाषा अच्छी लगती है उस टीचर का आप जाके पढ़िए, उस, उस ऐप के अंदर जाके डेमो क्लासेस देखिए, आपको दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का, थैंक यू अ लॉट।